10 जनवरी 2023 एक ऐसा दिन जिसने सारे JEE एस्पायरेंट्स को हिला के रख दिया। इस दिन एनटीए ने एक ऐसा नोटिस जारी किया जिसके बारे में स्टूडेंट्स ने कभी इमेजिन भी नहीं किया था। 75% कंपलसरी इन 12th बोर्ड्स। एनटीए ने एक बार फिर बिना सोचे स्टूडेंट्स की लगा दी। एक स्टोरी बताता हूँ स्टूडेंट की। एक स्टूडेंट है जिसने 2022 में अपना 12th बोर्ड दिया, उसके 70% आए एंड उसने JEEMains भी दिया था, उसमें उसके 88 परसेंटाइल आए। ऐसे में स्टूडेंट ये सोचता है कि यार मैं एक साल ड्रॉप लेता हूँ और ज़्यादा मेहनत करता हूँ, दिन रात एक कर देता हूँ, ठीक है, ताकि मैं अपने सपने iit एनआईटी में जा सकूँ। बट यहाँ पे एनटीए का अलग ही गेम चल रहा था। किसी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि ऐसा कुछ हमें देखने को मिलेगा एंड टाइम पे। आखिर हुआ क्या 10 जनवरी 2023 को, आइए जानते हैं। आज से करीबन तीन महीने पहले एनटीए ने एक इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जारी किया जिसमें बेसिकली ये कहा गया कि जो भी स्टूडेंट्स एनआईटी, ट्रिपल IT, CFTI में एडमिशन के लिए एलिजिबल हैं उन्हें 75% अपने रिस्पेक्टिव बोर्ड्स में लाने होंगे। एंड यहीं पे हम एस टी एस सी कैटेगरी की बात करें तो ऐसे केस में 65% उन्हें लाने होंगे। तो ये कुछ क्राइटेरिया एनटीए ने हमें बताया। ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जारी होने के बाद सारे स्टूडेंट्स परेशान हो गए क्योंकि स्टूडेंट्स को पता ही नहीं था कि 75% क्राइटेरिया जैसा कुछ इस साल हमें देखने को मिलेगा। अब कुछ समय बाद एनटीए एक और इन्फॉर्मेशन बुलेटिन यहाँ पे रिलीज करता है जिसमें बेसिकली लिखा होता है कि 75% क्राइटेरिया के साथ साथ यहाँ पे अगर आप टॉप 20 परसेंटाइल में आ जाते हैं अपने रिस्पेक्टिव बोर्ड्स में तब भी आप N I T, triple I T, C F T I के लिए एलिजिबल हैं। अब इन नोटिस में काफी सारी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम नंबर वन, iit के लिए कहीं से कहीं तक मेंशन ही नहीं किया गया, पता ही नहीं है हमें कि आईआईटीज के लिए क्राइटेरिया रहेगा भी या नहीं। दूसरी जो प्रॉब्लम आती है कि जोसा Counselling, जो कि हमारी मेन Counselling होती है, टोटल छह राउंड होते हैं, उसके बारे में भी इन नोटिस में मेंशन नहीं किया गया। अब यहाँ पे स्टूडेंट्स परेशान हो गया है कि यार यहाँ पे जोसा के बारे में नहीं बताया, आईआईटीज के बारे में नहीं बताया, तो एक्चुअल में हुआ क्या है, हमारे साथ क्या हो गया ये। तो यहाँ पे उन्होंने बेसिकली सीसैब Counselling के बारे में बताया कि यहाँ पे जो सीसैब Counselling है उनमें आपको N I T, triple I T, C F T I में एडमिशन के लिए 75% क्राइटेरिया यहाँ पे होना चाहिए। इसके अलावा नोटिस में कुछ भी नहीं बताया कि आईआईटीज के लिए है कि नहीं है, जोसा के लिए है कि नहीं है। अगर आर्टिकल को हम सिंपल तरीके से देंगे तो ये लिखा हुआ है कि सीसैब Counselling के थ्रू आपको N I T, triple I T, C F T I में जाना है तो उसके लिए आपको 75% क्राइटेरिया यहाँ पे लगेगा। जोसा Counselling के बारे में अभी तक कोई भी बात यहाँ पे नहीं निकल के आई है। लेकिन, लेकिन 16 मार्च 2023 को iit गुवाहाटी के साथ से एडवांस का इंफॉर्मेशन बुलेटिन यहाँ पे रिलीज होता है एंड उसमें क्लियरली मेंशन किया गया है कि आईआईटीज में एडमिशन के लिए अगेन आपको 75% क्राइटेरिया यहाँ पे लगेगा। पहले एनटीए की साइड से जो नोटिस आया था उसमें बताया नहीं था कि आईआईटीज के लिए है कि नहीं है, लेकिन iit गुवाहाटी ने अगेन कंफर्म किया कि हाँ, अगर आपको आईआईटीज में जाना है तो 75% क्राइटेरिया यहाँ पे लगेगा।
मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो।
अब ये सब के बाद स्टूडेंट्स और ज़्यादा घबरा गए। अब यहाँ पे एक बच्चा है जो कि iit गुवाहाटी से पूछता है, अब रिप्लाई में उसको ये सुनने को मिलता है कि जो 75% क्राइटेरिया का रिलैक्सेशन था वो सिर्फ और सिर्फ कोविड के लिए किया गया था। ऐसे भी हम प्रीवियस ईयर्स में देखें तो 75% क्राइटेरिया हमेशा रहा है। तो ये हमें एक रिप्लाई यहाँ पे iit गुवाहाटी के साइड से देखने को मिला था। अब इन सब में सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ है वो ड्रॉपर्स का हुआ है। इमेजिन एक बच्चा पूरे साल भर मेहनत करता है, डीपी भी लगाता है, शीट लगाता है, अपनी पूरी जी जान लगा देता है, मेहनत करता है, एंड उसे बाद में ये देखने को मिलता है कि आप अपने सपने आई आई टीज एन आई टीज में जा ही नहीं सकते।
मेरी किस्मत ही खराब है।
जिस बच्चे ने पिछले साल ड्रॉप लिया था कि यार मेरे थोड़े से परसेंटाइल कम है, मैं और मेहनत करके अच्छे कॉलेज में जाने का ट्राई करूंगा, उस बच्चे की सारी उम्मीद खत्म हो गई। उसे मात्र 40 दिन पहले बताया गया कि यार आपके लिए 75% क्राइटेरिया नहीं हटाए, वो इस साल रहेगा। 40 दिन पहले स्टूडेंट्स को मेंटली प्रिपेयर होने का मौका भी नहीं दिया गया। अगर कोई ड्रॉपर है तो उसको इंप्रूवमेंट के लिए भी यहाँ पे टाइम नहीं मिला। काफ़ी लोगों ने एनटीए को रीच आउट किया, ट्विटर्स पे ट्रेंड चलाए, लेकिन कुछ भी हाथ में नहीं आया।
आप कौन? कहाँ लगाया फोन? आपका क्या नाम है? हमसे क्या काम है? आपके पास नंबर आया कैसे?
बाकी एनटीए की साइड से 75% हटाने की कोई बात अभी तक नहीं हो रही है। अभी इन सब के चलते कई स्टूडेंट्स ने आवाज़ उठाई, कुछ आईआईटीज को रीच आउट किए, कुछ एनटीए को रीच आउट किए, एंड यहाँ तक कि कुछ लोग बॉम्बे हाई कोर्ट में भी गए। अब यहाँ पे करंट सिनेरियो की हम बात करें तो एक बॉम्बे हाई कोर्ट में ऑलरेडी केस चल रहा है जो कि ट्वेंटी फर्स्ट फेब को उसकी सुनवाई थी, जो कि पोस्टपोन होकर सिक्स अप्रैल को हो गई है। तो अभी सिक्स अप्रैल को ही पता चलेगा कि क्या इसके ऊपर डिसीजन लिया गया है, यहाँ पे 75% रहेगा या नहीं। अभी ओवरऑल कंक्लूजन की हम बात करें तो अभी हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, ठीक है। मतलब काफ़ी ट्रेंड्स चल गए ट्विटर पे, है ना। अभी तक कुछ एनटीए को एक्शन लेना था तो वो ले लेते। सिक्स अप्रैल को सुनवाई है बॉम्बे हाई कोर्ट में, उसके बाद हमें पता चलेगा कि इसके ऊपर कुछ डिसीजन लेंगे या नहीं लेंगे, तभी पता चलेगा। अभी हमारे हाथ में यही है कि हम अपनी अच्छी से तैयारी करते हैं, जो अप्रैल अटेम्प्ट है उसको बढ़िया तरीके से देते हैं। बाकी आज के वीडियो में 50 से भी ज़्यादा ऐसे टॉप कॉलेजेस बताने वाला हूँ जो कि आपको 75% क्राइटेरिया के बिना मिल जाएंगे। अगर आप JEE में अच्छा स्कोर कर लेते हैं तो कुछ ऐसे ऐसे कॉलेजेस भी हैं जो कि सीधे एन आई टीज़ को टक्कर देते हैं, आप उनमें Admission ले सकते हैं। अब यार ये वीडियो मेरे को ना यार कॉलेजेस जो हैं वो काफ़ी सारे सेम रहेंगे आपके, ठीक है। हमने पिछले 2-3 वीडियोज़ में भी इन कॉलेजेस के बारे में बात की हुई है, लेकिन इतनी सारी डिमांड थी कि भी एक सेपरेट वीडियो बनाओ जिनमें सारे कॉलेजेस के बारे में बता दो। मेरी इच्छा नहीं थी यार, क्योंकि वही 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 कॉलेजेस बता के बोर हो जाता हूँ मैं भी, लेकिन मैंने कोशिश किया कि ज़्यादा से ज़्यादा टॉप के कॉलेजेस में आपको बता पाऊँ। ये मैं गारंटी देता हूँ पूरे मार्केट में सारे वीडियोस को मिला भी लोगे ना, उनसे ही ज़्यादा कॉलेज ऑप्शंस मैं बताने वाला हूँ। ऐसे 5-7 कॉलेज नहीं बताऊंगा, 50 से भी ज़्यादा कॉलेजेस बताने वाला हूँ जिसमें आप ऑप्ट कर सकते हैं, जा सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। बाकी वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अब देखो मैं बहुत सारे कॉलेजेस बताने वाला हूँ। मैं ना हर स्टूडेंट को यहाँ पे टारगेट करूँगा, जिनके बहुत अच्छे परसेंटाइल आते हैं उनको, उनके लिए भी कॉलेज बताऊंगा, जिनके यार प्राइवेट कॉलेजेस वाले ऑप्शन हैं वो भी बताऊंगा, ठीक है, जिनके डिसेंट डिसेंट परसेंटाइल है उनके लिए भी ऑप्शन बताने वाला हूँ। तो यार वीडियो पूरा देखना, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हमारा कॉलेज आता है वो है वीजेटीआई मुंबई, ठीक है, सीओईपी पुणे, आईसीटी मुंबई, ये तीन ऐसे कॉलेजेस हैं जो कि बाप कॉलेज है। एमएचटी सीईटी के थ्रू आपको मिल जाता है Admission. 45% यहाँ पे आपको class 12th में चाहिए होते हैं, सिर्फ 45%। अब यहाँ पे वीजेटीआई आपका एमएचटी सीईटी के थ्रू मिलता है, COEP Pune M S T C T and JEE mains दोनों के थ्रू मिल जाता है। आपका आई सी टी मुंबई, ये भी आपका M S T C T और JEEMains दोनों के थ्रू मिल जाता है, ठीक है। आई सी टी मुंबई केमिकल के लिए फेमस है। अगर आपको टेक वगैरह में इंटरेस्ट है तो ये कॉलेज में नहीं जाना है अपने को, ठीक है। इसके बाद हमारे तीन कॉलेज और आते हैं, S P I T Mumbai, S P C Mumbai and P I C T Pune. हम लोग ना यार सब कॉलेजेस कवर करेंगे, ठीक है। अभी महाराष्ट्र के कॉलेजेस बताऊंगा, इसके बाद बेंगलोर के कॉलेजेस, फिर दिल्ली के कॉलेजेस, ऐसे करके हम सारे कॉलेजेस को कवर करने वाले। S P I T Mumbai की बात करें तो यार इसमें 12.4 लैक्स हमें एवरेज पैकेज देखने को मिल रहा है, काफ़ी अच्छा पैकेज है। एंड यहाँ पे एस पी सी की बात करें तो यहाँ पे भी आपको डिसेंट पैकेज मिल जाता है। S P I T S P C में डिफरेंस क्या है? एस पी सी जो है इसमें आपको कोर ब्रांचेस देखने को मिलती हैं। अगर हम एस पी I T की बात करें तो इसमें आपको टेक ब्रांचेस देखने को मिलती हैं। दोनों सरदार पटेल कॉलेज के नाम से जाने जाते हैं। अगेन 45% क्राइटेरिया रहेगा। पी आई सी टी पुणे की बात करें, पुणे का काफ़ी अच्छा कॉलेज है, लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पे बोलूँगा, सिर्फ पढ़ाई करनी हो तो ही इस कॉलेज में जाना। सोशल लाइफ हो सकता है आपकी सफ़र करे, कॉलेज लाइफ उतनी अच्छी नहीं है। टेक फेस्ट वगैरह जो कल्चरल फेस्ट होते हैं वो चीज़ें इस कॉलेज में शायद आपको उतनी अच्छी नहीं मिलेंगी। अगर प्लेसमेंट्स की बात करें तो डिसेंट कंपनीज इस कॉलेज में आती हैं। यहाँ पे एक चीज़ गौर करना कि यहाँ पे जहाँ पे डबल टिक है ना, मतलब कॉलेज के आगे, वहाँ पे उसका मतलब ये है कि वहाँ पे JEE mains and M S T C T दोनों के थ्रू एडमिशन होता है। जैसे एस पी सी में आप देख रहे हो तो वहाँ पे सिंगल टिक है, उसका मतलब यही है कि सिर्फ M S T C T के थ्रू यहाँ पे एडमिशन होता है। पी आई सी टी में भी आपका JEE mains and M S T C T दोनों के थ्रू एडमिशन हो जाता है। नेक्स्ट हम कॉलेजेस की बात करें तो वी I T Pune हो गया, आपका डी जे सांगवी हो गया, आपका के जे सोमैया हो गया। ये भी यार काफ़ी अच्छे कॉलेजेस हैं। अगर मैं डीजे सांगवी की बात करूँ तो पिछले कुछ सालों में प्लेसमेंट्स काफ़ी इंप्रूव हुए। यहाँ पे आपको 9 से 10 लाख एवरेज पैकेज मिल जाता है। एंड अगर हम बात करें V I T and K J Somaiya की तो यहाँ पे भी आपको 7 लाख से ऊपर एवरेज मिल जाता है। अगर आप जैसे C S C I T जैसी ब्रांच लेते हैं तो यही आपको 10 लाख से ऊपर या आसपास आपको एवरेज मिल जाता है। अगेन इन तीनों कॉलेजेस में V I T Pune, DJ Sanghvi, K J Somaiya, JEE mains and M S T C T दोनों के थ्रू एडमिशन हो जाता है। नेक्स्ट कॉलेज की बात करें तो आता है हमारा वेजेट, काफ़ी फेमस कॉलेज है मुंबई का, डिसेंट कॉलेज इसकी लिस्ट में मैं इसको रखूंगा। इसके बाद आता है थदोमल साहनी इंजीनियरिंग कॉलेज, इसका एवरेज पैकेज ऑलमोस्ट 10 लाख के आसपास आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद जो आता है हमारा college Walchand college of engineering, ये भी आपका बहुत तगड़ा कॉलेज है। अगर मैं ऊपर के दो कॉलेजेस की बात करूँ वेजेट एंड थदोमल साहनी, इसमें आपको कम रैंक है ना JEEMains में, तब भी आपको ई सी I T जैसी ब्रांच मिल जाती है कम रैंक में। अगर डिसेंट रैंक है तो सी एस सी जैसी ब्रांच मिल जाती है। एंड अगेन बोलूँगा डिसेंट कॉलेजेस की कैटेगरी में ये दोनों ही कॉलेज आपको मुंबई में देखने को मिलते हैं। बेस्ट पार्ट ये है कि आपकी जो कॉलेज लाइफ है ना बहुत शानदार होती है, प्लेसमेंट डिसेंट मिल जाते हैं, थोड़ी मेहनत कर लेते हो तो जो ऊपर की कंपनीज कॉलेज में विजिट करती है ना उनमें आपका नंबर लग जाता है, ठीक है। मैं पर्सनली इन कॉलेज को अच्छे से जानता हूँ। इन केस अगर आपकी कम JEEMains में नंबर आए, M S T C T counselling के थ्रू इनमें अप्लाई करना, काफ़ी चांसेस है आपको ये कॉलेज मिल जाए। एंड इन कॉलेज की फीस भी बहुत ज़्यादा नहीं होती है, 7 से 8 लाख रुपए आपकी टोटल 4 साल की फीस रहती है। अगर हम बाकी प्राइवेट कॉलेजेस से कंपेयर करें तो उनसे कम देखने को मिलती है। वालचंद कॉलेज की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 9.6 लाख इसका एवरेज पैकेज है। एंड कंपनीज की बात करूँ ना, एक बात देखो आप, ये कंपनीज विजिट करती हैं। मतलब देख रहा हो लिंक्डइन, माइक्रोसॉफ्ट, ऐसी कंपनीज आती है इस कॉलेज में। नेक्स्ट कॉलेजेस की बात करें तो इनको भी मैं डिसेंट कॉलेजेस की लिस्ट में रखूंगा, जैसे आपका डी वाई पाटिल अकुर्ती हो गया, सिम्बायोसिस हो गया, आपका एम I T W P हो गया। इनकी हम बात करें तो 45 से 50% आपके class 12th में होने चाहिए। इनमें आपको 6 से 7 लाख एवरेज मिल जाता है। यहाँ पे मैं टॉप ब्रांचेस की बात कर रहा हूँ, जैसे अगर आप टॉप 2 टॉप 3 ब्रांचेस में Admission लेते हैं तो ऐसे केस में 6 से 7 लाख आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको एवरेज पैकेज की थोड़ी सी रियलिटी बताना चाहूँगा। जब हम एवरेज पैकेज की बात करते हैं तो वो सारी ब्रांचेस का मिला के होता है। जैसे 6 से 7 लाख है तो मैं ये नहीं बोलूँगा कि आप कोर ब्रांचेस से इतना एक्सपेक्ट करो, ठीक है। कई बार क्या होता है स्टूडेंट्स को ये लगता है कि 6 से 7 लाख पैकेज है ओवरऑल कॉलेज का, तो अगर मैं सिविल मैकेनिकल जैसी ब्रांच ले लूँगा तो मुझे 6 से 7 लाख तो मिल ही जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। एक एग्जांपल के साथ आपको समझाता हूँ। ये स्क्रीनशॉट देखो, ये एन आई टी जमशेदपुर का प्लेसमेंट डेटा है। यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे कंप्यूटर साइंस का एवरेज पैकेज है वो 27 लाख है, इलेक्ट्रिकल का 15 लाख है, ईसी का 20 लाख है। लेकिन अगर हम ओवरऑल देखते हैं तो यहाँ पे ओवरऑल 14.7 लाख के आसपास हमें देखने को मिलता है। अगर यहाँ पे आप सिविल ब्रांच का देखोगे तो वो 8.15 लाख है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 6-7 लाख एवरेज पैकेज से कम यहाँ पे। एंड ऐसे में एन आई टी जमशेदपुर का अच्छे कॉलेज का यहाँ पे एग्जांपल ले रहा हूँ। अगर आप प्राइवेट कॉलेजेस में यही नंबर्स देखोगे तो वो इसके आसपास भी नहीं होंगे। तो यहाँ पे पूरा कंक्लूजन यही आता है कि ओवरऑल एवरेज पैकेज को ना देखें, एक अलग अलग ब्रांच के अगर आपको प्लेसमेंट कहीं से डेटा मिल पा रहा है उसको कंसिडर करें। एंड किसी कॉलेज का 7 लाख एवरेज पैकेज है तो उसमें मैं बोलूँगा कि आप मान के चलें कि जो टॉप 2 टॉप 3 ब्रांचेस होंगी उनका एवरेज पैकेज रहेगा। फोर ब्रांचेस से कंपेयर करोगे बहुत डिफरेंस देखने को मिलेगा। नेक्स्ट कॉलेज आता है हमारा पीसीसीओई पुणे, ये भी अगेन डिसेंट कैटेगरी में आता है। 45% चाहिए आपको class 12th में। अब यहाँ पे एक मैं टिप देना चाहूँगा, अगर आप M S T C T exam नहीं दे रहे हैं लेकिन उसकी Counselling में बैठना है भैया, बैठना है कैसे भी करके, उसके लिए आपको अलग से अप्लाई करना पड़ेगा। आपके JEE स्कोर के बेसिस पे आपको बहुत सारे कॉलेजेस जो मैंने आपको बताया यहाँ पे जो भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं वो आपके JEE स्कोर के बेसिस पे आपको मिल जाते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, एग्जाम दो चाहे नहीं दो लेकिन उसकी Counselling में बैठना, आपके पास और ऑप्शंस खुल जाएंगे। एंड वो आपको डिसेंट प्लेसमेंट एंड मुंबई के कॉलेज है तो एक अच्छी कॉलेज लाइफ भी रहेगी, एक अच्छा एनवायरमेंट एंड एक्सपोजर भी आपको मिल रहा होगा। नेक्स्ट हम लोग बात करें तो आते हैं हमारे कॉमेड के एंड के सी टी के थ्रू मिलने वाले कॉलेजेस, जैसे R V college, M S Ramaiah, B M S. R V में 50% आपकी एलिजिबिलिटी है, M S R I T and B M S में 45%, पी ई एस यूनिवर्सिटी में 50%, एन ई आई एंड दयानंद में 45% क्राइटेरिया है। नेक्स्ट हम लोग बात करें तो आते हैं हमारे जे जी एस I P U के कॉलेजेस। जे जी एस I P U की Counselling यार बहुत डिफरेंट होती है एंड आपकी कॉमेड के की भी Counselling बहुत डिफरेंट होती है। मतलब हमारे पास तो बहुत सारे Counselling ऑप्शंस हैं। मैंने पहले वाली वीडियो में बहुत डिटेल तरीके से बताया गया है कि यार एक अच्छे कॉलेज में जाने के लिए कौन सी कौन सी Counselling ऑप्शंस हमें मिलती हैं, बहुत डिटेल से समझाया, याद से जाके देखना वो वीडियो। उसके अलावा वीडियोस आती रहेंगी। अगर आपको ऐसे डाउट आता है इन जनरल, कभी आप फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है, आपको कभी ऐसी क्वेरी आ गई कि यार ये Counselling होती कैसे है, कौन अप्लाई कर सकता है, ऐसे कभी तुरंत डाउट निकल के आ जाए तो ऐसे केस में आप collegestoria से कांटेक्ट कर सकते हो। बढ़िया काउंसलर्स की टीम है, बहुत बार सजेस्ट किया है। ये मैं इसलिए सजेस्ट करता हूँ कि कई बार क्या होता है कि एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम, ठीक है, Admission के टाइम पे बहुत ऐसे रैंडम क्वेरीज आ जाती है जिनको हमें इंस्टेंट सॉल्व करना हो, ठीक है। तो ऐसे केस में आप इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो कि सर ये दिक्कत आ रही है, मुझे कॉमेड के की Counselling है कैसे होती है बता दो, ठीक है, मुझे M I T J G S I P U की Counselling कैसे होती है बता दो, हमें नहीं पता है, ठीक है, Admission क्राइटेरिया क्या होता है कैसे बोल, सारी चीज़ें, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में डिटेल छोड़ दूंगा, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। कॉलेजेस की बात करें तो M I T, M S I T, B P I T, ये आपके I P U की Counselling के थ्रू मिलते हैं। 55% क्राइटेरिया है, दिल्ली के कॉलेजेस हैं, काफ़ी डिसेंट कॉलेजेस माने जाते हैं। इसके अलावा हम देखें तो भारतीय विद्यापीठ भी हो गया, U S I C T भी हो गया, 55% यहाँ पे क्राइटेरिया देखने को मिलता है। इसके अलावा हम बात करें तो U I E T Chandigarh 60% criteria है, ठीक है, और ये भी काफ़ी अच्छा कॉलेज है, जैक चंडीगढ़ के थ्रू मिलता है, गवर्नमेंट कॉलेज है, फीस कम है, प्लेसमेंट्स काफ़ी डिसेंट है, ठीक है। तो ऐसे कॉलेजेस भी हैं अपने पास। अभी जो नेक्स्ट कॉलेजेस आते हैं वो है D T U, N S U T, I G D T U and आपका triple I T Delhi and D S E U, जो कि आपको जैक दिल्ली Counselling के थ्रू मिलते हैं। अब जल्दी से इनको कवर करेंगे, बहुत बार बता चुका हूँ। 60% के आसपास आपको चाहिए होते हैं D T U, N S U T, I G D T W के लिए। प्लेसमेंट्स की बात करें, तीनों कॉलेजेस में शानदार है, शानदार प्लेसमेंट, ठीक है, आंखें बंद करके जा सकते हो, एडमिशन मिलता है, भगवान को नारियल भी चढ़ाना, ठीक है, ऐसे कॉलेजेस हैं। फिर आता है डी एस ई यू, 60% के आसपास चाहिए आपको class 12th में। ट्रिपल I T Delhi में इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे 70% दिया गया है। पिछले कुछ सालों की बात करें तो 80% था, लेकिन अभी 70% ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया गया है। अभी जो नेक्स्ट कॉलेजेस आते हैं वो है triple I T Bangalore, triple I T Hyderabad, H B T U, तीनों के लिए आपको 60% चाहिए, ठीक है। ये triple I T Bangalore and Hyderabad बहुत शानदार ट्रिपल I T है, टॉप ट्रिपल I Ts में आते हैं। एवरेज एंड मीडियम की बात करोगे 23, 24, 25 लाख देखने को मिलता है, ठीक है। हैदराबाद की बात करें तो 30 लाख के आसपास टच करता है, बहुत शानदार कॉलेज है। अगर अच्छे परसेंटेज आते हैं, अच्छा स्कोर करते हो तो इनमें अप्लाई करना मत भूलना। नेक्स्ट कॉलेज की बात करें तो आता है D I C T Gandhinagar. सिर्फ आपको पास होने की ज़रूरत है class 12th। कितना अच्छा कॉलेज है, यहाँ पे बोलता है class 12th में पास हो जाओ एंड JEEMains में 98% परसेंटाइल ले आओ, वाह क्या बात है। फिर आता है L N M I I T and Thapar, again 60% आपको यहाँ पे class 12th में चाहिए होता है। डिसेंट कॉलेज है, इसके ऊपर रिव्यू बनाएंगे, ठीक है। इसमें बहुत सारी दिक्कतें हमें देखने को मिल रही हैं, स्टूडेंट एक बढ़ती जा रही है, बहुत सारी चीज़ें देखेंगे अपन, ठीक है। लॉन्ग वीडियोस आने वाले हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो भाई, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और देना चाहूँगा, ठीक है। इंस्टा पे यार हम लोग एक पेज स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, इसका नाम है MEGHWANIJEE जे डबल ई, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज़ जाकर उसको फॉलो करो, ठीक है। उस पेज पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, कुछ नया कंटेंट भी हम लोग ट्राई करेंगे, ठीक है। टू बी ऑनेस्ट बताऊँ तो ये चैनल आपके प्यार एंड सपोर्ट से ही चल रहा है, ठीक है। मतलब ऐसे कुछ खास एक्सपेक्टेशन मतलब थी नहीं, मतलब ठीक है कि भाई इतना करेंगे या फिर इतनी एफर्ट डालेंगे, ऐसा कुछ था नहीं स्टार्टिंग में। लेकिन जैसे जैसे आपका रिस्पॉन्स मिलता गया तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है वीडियोस बना के, है ना। तो आपके प्यार एंड सपोर्ट से और मन करता है कि और अच्छा कंटेंट हम लोग डालें। इस चैनल पर हमने कभी भी पेड कोर्सेज टाइप चीज़ें नहीं करी हैं, ठीक है। हमने कोर्सेज नहीं निकाले हैं, ठीक है, Counselling नहीं की है। कोशिश किया कि जितनी भी चीज़ें हो फ्री ऑफ कॉस्ट अगर हम प्रोवाइड कर पा रहे हैं तो वो सारी चीज़ें आप तक पहुँचे। बहुत सारे कॉलेजेस रीच आउट करते हैं गलत चीज़ें फैलाने के लिए, अच्छी मार्केटिंग करने के लिए। हमने सबको हाथ जोड़े, ठीक है ना, आपको रियलिटी बताई है हमेशा, ठीक है। तो हमारा एक ही पर्पज़ है कि थोड़ा सा क्वालिटी कंटेंट आपको दे। सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि एक पेज स्टार्ट कर रहे हैं मेघवानी जी करके, ठीक है, उसको जाके फॉलो करो। एक या दो फॉलोअर्स होंगे, ठीक है, जो पहला तो मैं मैंने फॉलो किया उसको, तो जाके यार डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, है ना, तो उसको फॉलो करो। वहाँ पे क्या मिलेगा आपको, वहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे शॉर्ट्स मिलेंगे, रील्स मिलेंगे, ठीक है। JEE के लिए और कंटेंट होगा, सोच रहे हैं कि यार यूट्यूब पे तो प्रेजेंस है, इंस्टा पे भी स्टार्ट करते हैं, तो आप लोगों का सपोर्ट लगेगा, तो फॉलो करना। अब चलते हैं गाइस हमारे नेक्स्ट कॉलेजेस के ऊपर, ठीक है, जल्दी जल्दी कवर करेंगे। शिवनादर यूनिवर्सिटी, ठीक है, इसकी यार अलग ही क्राइटेरिया है, मतलब हर बोर्ड के लिए अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया निकाल रखी है। स्क्रीनशॉट आपके सामने आप लोग देख सकते हो, किसी के लिए 75% है, किसी के लिए 70% है, ठीक है, तो आप अपने बोर्ड के हिसाब से चेक कर सकते हो। मणिपाल एंड एसआरएम यूनिवर्सिटी की बात करें, 50% एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। इन पर डिटेल वीडियो चाहिए अगर आप, ठीक है, इन पर डिटेल वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। बहुत फाड़ डिटेल वीडियो आने वाले हैं सारे कॉलेजेस के। पहले हमने बनाए थे, 2 साल पहले बनाए थे, काफ़ी स्टेट्स चेंज हुए हैं, कुछ चीज़ें अच्छी ऐड हुई हैं, कुछ बेकार हुई हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको बताऊंगा मैं आने वाले वीडियोस में। वी आई टी वेल्लोर, इसका रिव्यू आने वाला है बहुत जल्दी। शास्त्रा यूनिवर्सिटी अमृता, 60% इन तीनों की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। नेक्स्ट कॉलेज आते हैं हमारे चितकारा, यूपीएस, ग्राफिक एरा। चितकारा के लिए 60% चाहिए आपको, यूपीएस एंड ग्राफिक एरा के लिए 50% चाहिए रहेंगे class 12th में। Nirma university, Chandigarh university, LPU university, Nirma की बात करें 45%, सीयू की बात करें 50%, एलपीयू की बात करें 60%, भैया 60% क्वालिटी कंट्रोल किया जा रहा है भैया। नेक्स्ट कॉलेज आता है जे आई टी नोएडा, 60% देखने को मिलती है। के I T again 60%, J S S Noida 50%। इसमें मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ कि सारे कॉलेज ऑप्शन बताऊँ, अच्छे भी बुरे भी, टीयर 3 भी, एंड जो बहुत ज़्यादा हरकतें करते हैं वैसे कॉलेजेस भी, ठीक है। तो आपको चूज़ करना है कि कौन से कौन से कॉलेजेस सही है। वैसे तो तुमको पता है, अगर चैनल को फॉलो करते हो तो आपको ये चीज़ें तो पता है कि कौन सा कॉलेज अच्छा है कौन सा नहीं है, ठीक है। ये चीज़ तो मैं गारंटी ले सकता हूँ कि आप लोगों को पता होगा कौन सा कॉलेज भैया बदमाशी करता है, कौन सा कॉलेज डिसेंट है, ठीक है। बाकी और डिटेल वीडियो आने वाले हैं। के I T हो गया आपका, जे एस एस नोएडा हो गया, ये आपका बेसिकली ए के टी यू के थ्रू ये कॉलेज मिलता है आपको, ठीक है। एंड इसकी अलग से Counselling होती है, JEEMains के थ्रू आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। 6 लाख मीडियन पैकेज है, ठीक है, एंड एवरेज थोड़ा बहुत 1-2 लाख और ऊपर देखने को मिलेगा, डिसेंट कैटेगरी में डाल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कॉलेज की बात करें तो आता है जादवपुर यूनिवर्सिटी, 60% आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। I E M Kolkata 70%, W B J E के थ्रू ये कॉलेज मिलते हैं आपके। कल्याणी गवर्नमेंट 45% इन सभी कॉलेजेस की ना जो भी डब्ल्यू बी जे ई के थ्रू मिलते हैं, इनमें आपको फीस बहुत कम मिलती है एंड प्लेसमेंट बहुत डिसेंट मिलते हैं। तो अगर आप रहते हो भाई साहब वेस्ट बंगाल में तो डेफिनेटली अप्लाई करना। उसी को हम आगे बढ़ाते हुए देखें तो Calcutta university, Techno India, Heritage, इनमें भी 50% क्राइटेरिया देखने को मिलता है। फीस भी आपको काफ़ी रीजनेबल मिलती है, प्लेसमेंट डिसेंट मिल जाते हैं। अगर हम देखें तो 50 कॉलेज बताने थे, मैंने 50 से ज़्यादा बता दिया आपको, ठीक है। एंड और भी अच्छे अच्छे कॉलेजेस होंगे तो वो शॉर्ट्स के थ्रू मैं आपको बता दूंगा। ये एक ऐसा वीडियो मैंने बना दिया जिसमें आपको सारे कॉलेज ऑप्शंस पता चल गए हैं, ठीक है। बस अब टेंशन नहीं लेनी है किसी भी चीज़ की, मैं बता रहा हूँ, ठीक है, मैं बता रहा हूँ, जेई हो जाए तुम्हारा, बहुत कॉन्टेंट की प्लानिंग कर रखी है हमने, इस साल मचा देंगे। जिस भी कॉलेज में जाने की तुम्हारी इच्छा हो ना, उन सभी कॉलेजेस की डिटेल्स इस चैनल पर मिलने वाली है आपको। कॉलेज रिव्यूज़ की बात करूँ तो ऐसे कॉलेज रिव्यूज़ मिलेंगे ना, मज़ा आ जाएगा तुमको, ठीक है। तो बस सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, काफ़ी अच्छा कंटेंट आने वाला है। इसी के साथ यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। MEGHWANIJEE इंस्टाग्राम पे फॉलो करना नहीं भूलना, मेरा पर्सनल अकाउंट नहीं है भाई, ठीक है, वो एक अलग पेज है जिसमें हम कंटेंट डालना स्टार्ट करेंगे।
ठीक है। मेरा पर्सनल अकाउंट Ritik Meghwani है, वहाँ भी आना चाहो तो आ सकते हो, बात करेंगे बढ़िया, ठीक है। मैं मैसेज देखता हूँ, बहुत सारे मैसेज आते हैं तो यार थोड़ा बिजी भी रहते हैं ना, थोड़ा सा रोटी पानी के लिए पैसे भी कमाने होते हैं, ठीक है, काम भी करना होता है, यूट्यूब भी देखना होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है, तो नाराज़ मत हुआ करो, थोड़ा लेट हो जाए मैसेज वगैरह। बाकी कोशिश करता हूँ मैं जितने ज़्यादा हो सके उन सबको रिप्लाई दूँ। बाकी कनेक्ट होना है, ठीक है, क्या चल रहा है भैया की लाइफ में, क्या नहीं चल रहा है, ठीक है। स्टूडियो हमने लिया था तो हमने सबसे पहले इंस्टाग्राम पे शेयर किया था, क्योंकि वहाँ पे ऑडियंस कनेक्ट थोड़ा सा फटाफट हो जाता है, ठीक है। बाकी यार ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay safe, peace out.